उस बुक में एक बड़ा सुंदर वृत्तांत है। महाराष्ट्र में ना एक साधु था जिसका नाम था Eknath. वो एक मंदिर के प्रांगण में रहते थे। उस प्रांगण में ही उनका रहना सहना खाना पीना वहीं चलता था। लोग वहीं उनके पास आते थे, सत्संग वगैरह सुन के चले जाया करते थे। सत्संग में एक लड़का भी आता था। तो एक दिन उस लड़के ने क्वेश्चन पूछा उन साधु से कि देखो जी, बड़ा हिम्मत करके मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, प्लीज़ सही से आंसर दीजिएगा। उन्होंने साधु को ये बोला कि साहब, आप ऊपर से तो बड़े ना ईश्वरीय मालूम होते हो कि ठीक है, आप साधु संत की वेशभूषा में रहते हो, आपका बोलना चलना सब साधु संत की तरह है, लेकिन आपका मन भी इतना प्योर है या नहीं है? मैं आपके मन की बात जानना चाहता हूँ। मन के अंदर भी आपके काम, क्रोध, मोह, माया जो हम सब के अंदर रहती है वो आपके अंदर भी तो आती होगी। तो Eknath जी ने कहा कि आपके सवाल का जवाब दूंगा, लेकिन मैं एक चीज़ आपको पहले अलग सी चीज़ बताना चाह रहा हूँ। मैंने आपके माथे की लकीरें देखी है और माथे की लकीरें कहती है कि आप लगभग एक हफ्ते के मेहमान और है। एक हफ्ते के अंदर अंदर या सात दिन के जस्ट बाद आपकी क्या है, डेथ हो जाएगी। हाँ, अब आपकी बात का मैं जवाब देता हूँ। तो लड़का एकदम हिल गया। वो वहीं, क्योंकि उसका विश्वास तो था उनके ऊपर, ऐसी बात नहीं है, तो कि साधु भी Eknath जी ये बात करें तो जरूर मेरी मृत्यु नज़दीक है, एक हफ्ते में मर जाऊंगा। कहता नहीं, आपकी बात बाद में सुनूंगा, अभी मैं चलता हूँ। बिल्कुल मतलब शिवरिंग होने लगी उसकी बॉडी, और वो वहाँ पे खड़ा हुआ लड़खड़ाता हुआ उठा। वो जो मंदिर की जो सीढ़ियाँ हैं वो ढंग से उतर ही नहीं पाया। उतरते उतरते वहीं वो क्या है, गिर पड़ा। लोगों ने उसको उठाया और उसको घर ले गए। एक हफ्ता बीता और एक हफ्ते बाद Eknath जो है वो उनके घर गए। देखा कि पूरा जमघट लगा हुआ है, लोग उसके आसपास सारे इकट्ठे हुए हैं और वो बेड के ऊपर बस जस्ट लास्ट स्टेज पर है, मरने वाला ही है। तो उन्होंने सारी भीड़ को हटाया। सब लोग उनके आगे, Eknath जी के हाथ जोड़ने लगे कि भी आपने कहा था कि मरने वाला, अब इसकी अंतिम घड़ी आ गई है। तो कहते एक बार साइड हो, मुझे उससे बात करनी है। तो Eknath जी उस लड़के के पास गए और पूछा कि इस एक हफ्ते के अंदर तेरे मन में कोई लालच आया हो, किसी के साथ ठगी करने का कोई मन में कुछ इरादा आया हो, कोई काम क्रोध मोह माया चीज़ें उठी हो? तो वो कहता है कि साधु जी, बाबा जी, आप क्या मजाक कर रहे हो, जब मैं मरने वाला हूँ आप इसे मजाक कर रहे हो, कहाँ ये चीज़ें सूझेगी? तो बोला बस यही बात है, तेरी कोई मृत्यु नहीं आई है, मैंने तुझे बस ऐसे ही कहा था, तेरे क्वेश्चन का जवाब दिया था। जिसे अपनी मृत्यु का एहसास है, जिसे पता है कि मैंने मरना ही है, तो उसके दिमाग में काम क्रोध मोह लोभ मोह माया जो भी चीज़ें हैं जिनको विकार कहते हैं, चीज़ें कैसे आएंगी? उससे क्या फ़र्क पड़ता है कि आप सात दिन बाद मरने वाले हो या सात महीने बाद या सात साल बाद, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना। तो जिसको ये मृत्यु बोध दिमाग में रहेगा, जिसको हमेशा ये एहसास रहेगा कि आप यहाँ पे परमानेंट नहीं हो, तो उसके मन में चीज़ें नहीं आएगी।